अनुमंडल कारियाले जामताडा के समक्ष बारबेंदिया पुल निर्मान संगर समीती के त्वत्वधान में एक दिवसे धर्ना प्रदेशन का आयोजन हुआ धर्णा प्रदेशन कर रहें प्रदेशन कारियों ने साल 2009 से अधूरे पड़े वीरगाव बार्बिंदिया पुल निर्मान करवाने की मांग की है बताते चले कि ग्रामिन विकात्स विभाग धनबास से 20 जनवरी 2008 को पुल निर्मान आरम हुआ था इस बीच 20 अगस 2009 को निर्मान के द्वारान ही वीरगाव बार्बिंदिया पुल का दो पीलर पानी में बह गया जबकि दो अन्य पीलर पानी के तेज भाव से जुग गया इसके बाद पुल के पीलर बह जाने की घटना को लेकर जाच आरम हुआ जाच के कर में पुल के पीलर के 64.33 फिट प्लाइंग करना था लेकिन कारे कर रहे समवेदक ने 22 फिट में प्लाइंग कर दिया था हाड डॉक नहीं मिलने के बावजूद पीलर की प्लाइंग कर दिया गया था यही वज़ा है कि निर्मान के द्वारान ही पुल का 56 फिलर में से दो पिलर पानी के तेज भाव में सह नहीं सका और पिलर बह गया था पुल की लंबाई 1433 मीटर उस समय रखी गई थी मौके पर पुल निर्मान संघर समीते के अध्यष असोक महतो ने कहा कि अधूरे पुल होने के कारण जामताड़ा जीले के लोगों को निर्सा जाने के लिए 35 किलो मीटर अधिक दूरी तै करनी पड़ती है यानि की बीरगाव बारबेंदिया के रास्ते जामताड़ा वा निर्सा के बीच की दूरी महत 25 किलो मीटर है जबकी चतरंजन मैथन के रास्ते घूम कर निर्सा जाने के लिए 60 किलो मीटर की दूरी तै करनी परती है लिहाजा साहब गर्ज दुमका जामताड़ा वा संथाल प्रंगना के अने जीले के लोगों को निर्सा जीटी रोड तक पहुँशने के लिए 35 किलोमीटर अधिक दूरी तैक करनी पड़ रही है और लगातार या प्रयास कर रहे हैं कि हमारा जो बारबेंदिया में पुल निर्मान होना था वो किसी कारणवास अधूरा रह गया और सरकार से यह हम लोग दूरी सुत्री मांग रखते हैं कि यह जल्द से जल्द उस अधूरे पूल को किसी भी तरहाल में वो पुरा करें और एक इसके बाद एक उच्छ तरिया पूल वहा निर्मान हो इसे लोगों को भविश्च में आने जाने का और इस छेत्र के विकास के लिए वो रास्ता खुल सबी तो सरकार से हम लोग लगातार यह प्रियास है यह मांग करते हैं यह हमारा लोगतांत्री का अधीकार है धर्ना प्रदसन के माध्यम से कि हम इस मांग को जो है सरकार को बढ़ियां से बटाए और सरकार इस मांग पर जल्द से जल्द पहल करें ऐसी उम्मीद हम लोग करते हैं चुकि हमांत सुरेन की हबारे संथाल परगना से बिलोंग करते हैं वे इस चेतर से प्रतिनी दी हैं वे इस समस्या को और भी अच्छी तरह समझते होंगी मैं इन्हें बातों को ती उम्मीद करता हूं उनसे कि यह फूल नेवान जल्द से ज आज 13 वर्स से अधुरा पड़ा हुआ है उसी के लिए हम लोग धरना पर दसन कर रहे हैं कि फूल का निर्मान हो राज सरकार से हम लोग उनुवत करते हैं सबसे कि इसे फूल जल्द बन जाए क्या नाम है आवेदिन अंसारी